बढ़का गाव विधायक अंबा प्रसाद ने बजट पर अपनी प्रतिक्रिया दी है केंद्र सरकार द्वारा वार्षिक बजट के खिलाफ प्रतिक्रिया देते हुए अंबा प्रसाद ने कहा कि मोधी सरकार का यह बजट मुंगेरी लाल के हसीन सपने जैसा प्रतीत होता है उन्होंने कहा कि कुरोना काल के दोरान बेरोजगारी चरम सीमा पर है युवाओं को रोजगार के लिए सडकों पर उतरना पड़ा है महंगाई ने गरीबों का जीना दुर्भर कर दिया है महंगाई के इस दोर में गरीबों और मध्यम वर्ग के लिए किसी भी तरह का रहात नहीं है यह एक ऐसा बजट है जो भारत को 25 साल और पीछे करने जा रही है केंदर सरकार भारत को सब वर्ष का बजट बता रही है लेकिन वस्तूता स्थीती यह है कि अच्छे दिनों के सपने को सिर्फ बंद आखों से ही देखा जा सकता है उनने कहा कि पीएम नरेंद्र मोधी और वित्यमंत्री निर्मला सीता रमन ने दैनिक गरीबों, किसानों और मध्यम वर्ग को रहत देने के लिए कुछ नहीं किया है सरकार सिर्फ बड़ी-बड़ी बातों को भूनना चाहती है जिसका कोई मतलब नहीं है सरकार ने रेलवे के लिए 1,48,528 करोड रुपे दिये हैं पर इससे आम रेल यात्रियों के लिए कोई भी फायदा नहीं होगा मध्यम वर्ग के करों में कोई भी छूट नहीं मिल पाई और तो और उनके रोजमर्रा की वस्तुएं भी महंगे होने से जेप पर उल्टा आसर पड़ेगा ये बजट अच्छे दिनों को और दूर धकेलता नजर आ रहा है तता भारत वासियों के साथ विश्वासगात किया जा रहा है आम आदमी के हिस्से में एक बार फिर से मायूसी ही आई है अगर आप हमारे चैनल पर नए है या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्द से जल्द हमें सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको देश और राज्य में हो रही सारी घटनाओं से अवगत करा सकें